प्यारे बच्चों, आप कैसे हो? तो बच्चों, एक दिन मिस हो गया हमारा बीच में, तो उसके लिए मुझे खेद है। तो बच्चों, अभी आज हम जो है एक हमारा नेक्स्ट पॉइंट है पढ़ेंगे जहाँ से मैंने छोड़ा था। इसके साथ साथ आपको बता रहा हूँ बच्चों एक बात और, मैं कुछ बच्चे जो हैं फॉर्मेलिटी कर रहे हैं, वो जो काम करवाया जाता है उसको नहीं देख रहे हैं ध्यान से। चलो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी बच्चों आपके लिए, क्योंकि ये जो आपका टाइम जा रहा है वो बहुत ही कीमती है। इस संसार के अंदर अगर सबसे महंगी चीज़ अगर कोई है तो वो समय है। इसको चाहे हम कितनी भी धन दौलत लगा लें, कितना ही पैसा हम लगा लें, लेकिन वापस कभी नहीं आता ये समय। तो बच्चों, इस समय की कदर करें, रिस्पेक्ट करें टाइम की, टाइम की वैल्यू को समझें। और अब मैं आपको जो बता रहा हूँ आगे नेक्स्ट चैप्टर के बारे में, उसको ध्यान से रीड करें। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि फॉर्मेलिटी ना करें बच्चों, ध्यान से सुने वीडियो को और लास्ट तक सुना करें। और इसके साथ साथ बच्चों, अगर आपके माइंड में कुछ, दिमाग में कुछ भी अगर प्रॉब्लम, ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है कि हमें प्रॉब्लम है, तो वो क्वेश्चन जो है ज़रूर पूछें। वो अगर आप नहीं पूछोगे तो उसका सॉल्यूशन नहीं होगा। देखिए, कोई भी प्रॉब्लम आप पूछोगे तो तब तक वो प्रॉब्लम है जब तक आप पूछोगे नहीं। जब आप पूछ लोगे तो वो प्रॉब्लम नहीं रहेगी, उसका सॉल्यूशन हो जाएगा। ये मेरी गारंटी है आपसे। तो बच्चों, कुछ भी प्रॉब्लम आए तो ज़रूर पूछें, मैं बार बार बोल रहा हूँ। कोई भी बच्चा ऐसा है कि सर मेरे को तो पीछे से ही समझ भी नहीं आया है, या कुछ भी ऐसा है किसी प्रकार की, कोई आपको ऐसी कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा लेट समझा पाऊँगा, लेकिन आपको समझाऊँगा ज़रूर। आप थोड़ा कम समझ पाओगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। तो लेकिन समझो तो गए कुछ, आप अगर अपना समय लगा रहे हो तो कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। तो बच्चों, ज़्यादा हमारी वीडियो लंबी हो जाएगी, तो इसलिए मैं आपको नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो देखते हैं हम एक बार। तो फूड प्रिजर्वेशन, अभी तक हमने फूड पॉइजनिंग मैंने आपको बताया था इससे पहले वीडियो में, तो फूड पॉइजनिंग आपको समझ में आ गई होगी तो उससे बचें। अगर समझ में नहीं आई है तो दोबारा इस वीडियो को देखें, अगर कुछ डाउट है तो समझ में आने में प्रॉब्लम है तो मेरे से दोबारा पूछ सकते हैं आप। अब चैप्टर वन के अंदर हमने पढ़ा था, we have learned about the methods used to preserve and store food grains. तो आपने चैप्टर फर्स्ट में पढ़ा था स्टोरेज था जो, यानी कि हार्वेस्टिंग के बाद स्टोरेज, कटाई के बाद भंडारण, ठीक है ना। तो बच्चों, स्टोरेज के लिए क्या करते हैं हम, ताकि हमारी जो फसल है वो ख़राब ना हो, उसका भंडारण अच्छी तरह से रहे।
तो उसके लिए क्या किया जाता है, बहुत सारे तरीके हैं बच्चों, आजकल केमिकल्स का बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है उनको बचाने के लिए, लेकिन प्राकृतिक तरीके बहुत सारे हैं। एक सिंपल सा मैं अगर आपको एग्जांपल दूं, हमारे जो घरों में, गांव के अंदर जो घरों में अचार डालते हैं, वो हमारे जो दादी माँ है, हमारी माताएं हैं, अभी तो बहुत कम लोगों को जो नॉलेज है, लेकिन जो पुराने जो हैं उनको पता है। वो अचार डालते हैं किसी भी प्रकार का, जैसे आम का अचार डाला जाता है घर पे ही, तो उस अचार को डालते वक्त उनको पता होता है कि उसके अंदर क्या क्या डाला जाएगा। एक मसाले जैसा उसके अंदर डाला जाता है, और उस मसाले को डालने से क्या होता है बच्चों, वो अचार जो है ख़राब नहीं होता, कई कई सालों तक जो है रहता है। अगर आपने अपने घर पे देखा हो, अगर कहीं पे भी हो अगर, तो मुझे वापस रिप्लाई ज़रूर करें कि सर हाँ हमारे घर पे है, छः महीने पुराना, एक साल पुराना, दो साल पुराना, तीन साल पुराना, जो कि ख़राब नहीं हुआ अभी तक। वो उसका प्रिजर्वेशन है, वो उसको ख़राब होने से बचाने के लिए आपके जो फैमिली मेम्बर हैं उन्होंने इसको बचाने के लिए कि आपकी माता ने, आपकी दादी माँ ने, उन्होंने उसको बचाने के लिए क्या किया, उसको प्रिजर्वेटिव किया है, ठीक है ना। आप लोग कुछ भी चीज़ को ख़राब होने से बचाने के लिए जो भी उपाय करते हो वो क्या प्रिजर्वेशन है। तो मैं आपको जो समझाना चाहता था कि मैं वो मैं समझा चुका हूँ। अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम आए, कुछ नहीं समझ में आए तो पूछ सकता है दोबारा मेरे से, आप कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं मुझे। इसके साथ साथ बच्चों एक बात और बता देता हूँ मैं आपको कि आपको जो मैं बोलता हूँ वीडियो में वो ज़रूर करें, फॉर्मेलिटी ना करें उसकी। जैसे मैंने बोला कि आप मुझे रिप्लाई करके बताएं कि इस बच्चे घर पे जो आपके घर में आम का अचार डाला जाता है और वो मसाला बना के डाला जाता है जिससे कि वो ख़राब नहीं होता, वो प्रिजर्वेशन है उसकी। और वो आप पूछें कि इसमें क्या क्या डाला जाता है, और फिर आप जो जो वो उसके अंदर डाला गया है वो एक लिस्ट बना के, वो लिस्ट भी आप मेरे पास उसमें डाल सकते हैं। फिर मैं उनका अलग अलग जो है यूज़ या उनकी जो आ, क्या कारण है ऐसा कि वो ख़राब नहीं होने देते उसको, मैं उसके बारे में आपको पूरा पूरा बताने की कोशिश करूँगा। अब जो बच्चे का इंटरेस्ट होगा वो कोशिश करेगा, हाँ जो कर रहा है फॉर्मेलिटी वो नहीं करेगा ये। तो नेक्स्ट बच्चों हम पढ़ते हैं, how do we preserve cooked food at home. You know that bread left unused under moist condition is attacked by fungus, ठीक है ना। तो बच्चों कहता है ब्रेड को अगर खुला छोड़ दे हम क्या होगा, वो ख़राब हो जाएगा, फुई लग जाएगी उस पर, ठीक है ना, फंगस लग जाएगी। कहता micro organism spoil our food, ख़राब कर देते हैं हमारे भोजन को। Spoiled food and emits bad smell and has a bad taste and change colour. ख़राब हुआ खाना क्या होता है, गंदी स्मेल आएगी, टेस्ट ख़राब हो जाएगा उसका और कलर भी ख़राब हो जाएगी। स्पॉइल ऑफ फूड एक केमिकल रिएक्शन, क्या एक ये केमिकल रिएक्शन है, तो ये केमिकल रिएक्शन भी हो सकती है क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं उसको खा लेते हैं, ठीक है ना। केमिकल रिएक्शन हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो देखिए Paheli bought some mangoes but she could not eat them for a few days में कुछ आम खरीद लिए उसने लेकिन नहीं खाए, मूर्ख थी उसने छोड़ दिए, छोड़ने नहीं चाहिए, आपने नहीं छोड़ने, आगे आएंगे, अभी नहीं आए अच्छे, अभी तो जो है वो ज़्यादा केमिकल के द्वारा पकाए हुए आ रहे हैं आम, तो उनसे बचने की कोशिश करें बच्चों। और अगर आपने खाने भी हैं तो उनको थोड़ा सा पानी में डाल के रखें, नमक वाले पानी में। बता रहा हूँ आपको मैं प्रिजर्व करने उस उनके केमिकल के इफेक्ट से बचने के लिए, अंदर का तो नहीं निकाल पाएंगे लेकिन कुछ हद तक उसको जो है हम उसका असर कम कर सकते हैं सिक्सटी परसेंट तक। उसके लिए क्या करना है, आपने मैंगो की बात आ ही गई तो बता देता हूँ मैं आपको। कुछ भी फल वगैरह लेके आते हो बाज़ार से तो मैंगो है जैसे कि मोस्टली अभी चलेगा, तरबूज है या खरबूज है, तो ये गर्मी का मौसम चला हुआ है, मई का महीना है, तो उसमें क्या करो आप थोड़ा सा पानी में नमक डालो, सफ़ेद नमक उसके अंदर डालो आप। वो खाने के तो काम इतना अच्छा है नहीं लेकिन इसमें काम आ जाएगा वो। तो उसमें आप पानी घोलो, उस पानी के अंदर डुबो के रख दो एक घंटे तक, वो जो कुछ केमिकल्स हैं उसके वो निकल जाएंगे, ठीक है ना। और एक केमिकल भी होता है वैसे तो, उससे हम प्योर कर सकते हैं, लेकिन वो केमिकल अभी मिलेगा नहीं आसपास शायद आपको, लेकिन नमक से आप काम चला सकते हो। केमिकल का नाम आपको बता देता हूँ, पोटासियम परमैंगनेट होता है, ठीक है ना। उस उससे भी हम क्या कर सकते हैं, फलों को साफ़ कर सकते हैं। चलो आगे, आगे पढ़ते हैं बच्चों। जो इसने बताया, later she found that they were spoiled and rotten, ठीक है ना, वो ख़राब होने लग गए। But she knows that the mango pickle her grandmother grandmother makes does not spoil for a long time. लेकिन उसने देखा है, जो मैंने आपको बात, बात बता दी है वही इसमें बता रहा है कि उसकी दादी जो है अचार डालती थी जो कि बहुत लंबे समय तक ख़राब नहीं होता था। शी इज़ कन्फ्यूज्ड, कहती है वो, अब वो सोचती है कि कैसे ऐसा कैसे हो सकता है वो ख़राब नहीं होता, मेरा जो आम है वो तो जल्दी ख़राब हो गया और अचार ख़राब नहीं होता। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वो उनकी दादी जो हैं उन्होंने कुछ ऐसे मसाले बना के डाले हैं जो क्या प्रिजर्वेटिव हैं, जो उसको बचाएंगे ख़राब होने से। वो ऐसे एक साइंटिफिक रीज़न है बच्चों। अगर आप मेरी बात मानोगे तो हमारी रसोई घर में जो हमारी दादी माँ को या हमारे जो पहले बुज़ुर्गों को पता थी बातें, वो सारी साइंटिफिक थी। आजकल के लोग उनको क्या कहते हैं, नहीं ये तो बकवास है, इसको क्या है, हम तो साइंटिफिक रीजन से अभी साइंटिस्ट बताएंगे हमें, तो साइंटिस्ट को वो वो बातें नहीं पता है शायद। लेकिन बच्चों उसके अंदर जो भी मेथड यूज होता था वो साइंटिफिक होता था। हमारे जो प्राचीन विधि हैं जितनी भी, वो, वो टोटली सारी साइंटिफिक हैं। अब बीच में कुछ गड़बड़ हुई है अज्ञानता के कारण, वो नॉलेज की कमी के कारण उन्होंने गड़बड़ कर दी है, ठीक है ना। तो बच्चों आगे पढ़ते हैं हम, let us study the common methods of preserving food in our homes. साधारण से तरीके हम देखेंगे भोजन को खराब होने से बचाने के लिए घरों में। We have to save it from the attack of micro organism, हमें बचाना पड़ेगा उसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अटैक से। केमिकल मेथड होता है बच्चों पहला, salts and edible oil are the common chemicals generally use to check the growth of micro organisms, ठीक है ना। कुछ नमक और एडिबल ऑयल्स होते हैं, कुछ डाला जाता है, जैसे आपने देखा होगा आम के अचार में से सरसों का तेल डला होता है, ठीक है ना, वो भी एक कारण है उसका। उससे क्या होता है, ग्रोथ नहीं होती माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की। Therefore they are called preservative. क्या बोलेंगे हम, जो कि मतलब कि उसको ग्रोथ को माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की रोक देंगे या उसको कंट्रोल करेंगे तो क्या बोलेंगे उसको, प्रिजर्वेटिव्स। We add salt और acid preservative to pickles to prevent the attack of microbes. हम उसके अंदर क्या करते हैं, नमक और एसिड, एसिड मतलब तेजाब एक तरह से उसके अंदर डाल देते हैं। क्या करने के लिए, उन माइक्रोब से बचने के लिए, सूक्ष्म जीवों से बचने के लिए जिसको ख़राब करेंगे। Sodium benzoate and sodium meta मेटाबिसल्फ बाईसल्फेट मेटाबाईसल्फेट ये केमिकल है बच्चों, ये प्रिजर्वेटिव प्रिजर्वेशन के लिए यूज किया जाता है। There are also used in jams and squash to check their spoilage. Jams वगैरह होते हैं, ये आपने देखा होगा, आते हैं जिससे केचप वगैरह होता है, आप खाते हो, बड़ा लाजवाब होता है, लेकिन वो सेहत के लिए ख़तरनाक होता है बच्चों। नेक्स्ट जो है हमारा topic preservation by common salt, नमक के द्वारा बचाना। तो common salt has been used to preserve meat and fish for ages, ठीक है ना। ये मांसाहारी चीज़ों को बचाने के लिए किया जाता है, उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, हम शाकाहारी हैं। Meat and fish are covered with dry salt to check the growth of bacteria. नमक डाल दिया जाता है, सूखा नमक उस पर बैक्टीरिया की ग्रोथ को देखने के लिए। Salting is also use to preserve amla, raw mangoes, tamarind, हल्दी को और कच्चे आम को पकाने के लिए, ठीक है ना, कच्चे केले को पकाने के लिए उसको नमक में रखा जाता था। आपने देखा हो अगर गांव के अंदर कई बार पकाते हुए, ठीक है ना, कुछ बच्चों को पता चलते ही उनको सब याद आ गया हो कि हाँ मैंने वहाँ देखा था एक बार, ठीक है ना। जिनको नहीं, जिन्होंने नहीं देखा हो, कोई भी क्वारी है, क्वायरीज है, अगर किसी ने ऐसा देखना है कि सर कैसे होता है नमक के साथ, तो आप मुझे मैसेज ज़रूर करेंगे, रिप्लाई ज़रूर करेंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगा, वो वीडियो डाल ली जाएगी आपके लिए, या कहीं पे लाइव आपको दिखाऊंगा, मैं कोशिश करूंगा दिखाने की वो कैसे होता है, कच्चे आम को कैसे पकाया जाता है या कच्चे केले को कैसे पकाया जाता है नमक से। उसके बाद बच्चों <clears throat> नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन बाय शुगर। शुगर के द्वारा तो जेम्स, जेलीज एंड ये जो बहुत सारी खाने की चीज़ें हैं वो उनको शुगर के द्वारा रखा जाता है बचा के। शुगर रिड्यूस द मॉइस्चर, नमी कम कर देती है, सोख लेती है वो, और जिससे बैक्टीरिया जो है कम पनपते हैं, जिससे कि खाना हमारा ख़राब होने से बच जाता है। तो बच्चों इसके बाद नेक्स्ट जो तरीके हैं आपके वो कल मैं करूंगा डिस्कस नेक्स्ट वीडियो में। आज हमारी वीडियो लंबी हो गई है, तो आज के लिए इतना ही बच्चों। और जो मैंने आपको बोला वो ज़रूर करें, और कुछ भी क्वारी है आपके दिमाग में, कोई भी क्वेश्चन उठता है तो उस क्वेश्चन को दबने ना दें, ठीक है ना। आपके दादा दादी से ज़रूर पूछें इन बातों के बारे में, उनको बहुत पता होता है बच्चों, ठीक है ना। उसके बाद जो वो कुछ बताएं, अगर कुछ ऐसा आपको पता चले नया जो मैंने आपको वीडियो में नहीं बताया है, या फिर आपको कोई क्वेश्चन आप, आपके दिमाग में आए तो मुझे मैसेज करें, वापस रिप्लाई करें। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, जय हिंद।